Hello friends, welcome to my channel. उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आएगी। और आज की वीडियो बहुत ही खास है क्योंकि कुछ tips and tricks है जिसको जानने के बाद आप कभी भी फेल नहीं होंगे और कभी भी पीछे नहीं हटेंगे। देर ना करके चलिए आगे वीडियो में बढ़ते हैं और देखते हैं आज का और हेल्पफुल वाला tips and tricks. पहला tips मेरा ये सॉक्स को लेकर है। जब भी हमारी पुरानी सॉक्स पुरानी हो जाती है, ऐसे हम kabadsejugad लगाएंगे। हमारी जो इंडोर प्लांट्स होती है दोस्तों, ये इंडोर प्लांट्स ऊपर से बहुत ही डस्ट होके रह जाती है। ये तो रहते हैं इंडोर में घर के अंदर, लेकिन इसके ऊपर इतना सारा डस्ट वगैरह होती है। ये ऑक्सीजन वाला प्लांट है, अगर ये डस्ट को हम साफ नहीं करेंगे तो इसमें से ऑक्सीजन निकलेगा नहीं, तो हम लोग को मिलेगी नहीं। तो कभी कभी हमें इस प्लांट को इस सॉक्स की मदद से साफ करनी चाहिए क्योंकि इसके पत्ते बहुत ही सॉफ्ट होते हैं और ये टूट भी सकते हैं। तो सॉफ्ट, ये हमारी सॉक्स बहुत सॉफ्ट होती है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगी। दूसरी वाली tips मेरी दाल को लेकर है। जब भी हम दाल बिठाते हैं, छोटा सा यहाँ पे काम करेंगे। यहाँ पे नमक हल्दी तो हम दाल में डाल देते हैं और एक चीज़ डाल देंगे, जैसे कि दाल की स्वाद जो होती है ना दोस्तों, बहुत ही बढ़ जाएगी और ये बहुत ही जल्दी बनती है। ये चीज़ डालने के बाद ये है घी, एक चम्मच घी डाल दीजिए। उसके बाद दाल को उबालिए, बहुत जल्दी बनती है, गैस की बचत होती है और दाल की स्वाद ना दुगना बन जाती है। तो चलिए देख लेते हैं हमारी नेक्स्ट वाली tips देख लेते हैं। चलिए, ये है आटा। बहुत सारे लोग यहीं पे चूक हो जाती है। हम तो आटा घर पे रोटी बनाते हैं, लेकिन आटा जो ये है रोटी बनाने का एक तरीका होता है। इसको जानने के बाद आप कभी भी फेल नहीं होगे। और रोटी बनाने के बाद ये रोटी सुबह तक आपकी नरम रहेगी। अक्सर हमारे दोस्तों ये होता है कि हम जब रोटी बनाते हैं तो रोटी तुरंत तो नरम रहती है, लेकिन सुबह तक ये हार्ड हो जाती है। तो ऐसे ट्रिक्स आज करेंगे, देखेंगे कि रोटी रात से सुबह तक नरम रहेगी, बिल्कुल हार्ड नहीं होगी। तो चलिए, यहाँ पे मैंने आटा ले ली। आटे में आप पानी डालिए, पानी धीरे धीरे करके डालिए, ना कि आप एकदम पानी डाल देंगे हमारे आटे में, तो ये क्या होगा, तो ये आटा बहुत ही पतला हो जाएगा। तो आटा को हम धीरे धीरे गूंथेंगे दोनों हाथों से, जितना पानी हमें चाहिए। थोड़ा सा यहाँ पे गुनगुना पानी लेंगे, धीरे धीरे करके आटा को एक सख्त डो बनाएंगे, जैसे थोड़ा हार्ड बने। ये आटा ऐसे हार्ड बनने के बाद इसके अंदर ऐसे ही हम खाल करेंगे, जैसे कि हमें देखिए कैसे मैं कटोरी जैसे बना रही हूँ। देखिए हाथों से अपनी उंगली को दबा दबा के दबा दबा के हम इसको कटोरी जैसे बनाएंगे। बनाने के बाद हमने तो आटा को बहुत ही हार्ड बनाया है, तो थोड़ा सा पानी यहाँ पे छिड़क के इसको ढक देंगे। 20-25 मिनट 30 मिनट के लिए ढक देंगे। तो देखिए आधे घंटे के बाद हम इसको निकालते हैं। हमने जो पानी ऊपर छिड़का था और ये सख्त वाला डो था, हम इसको फिर से गूंथते हैं। और इसको गूंथने के बाद हम अच्छे से गूंथेंगे और 5-7 मिनट के लिए, ताकि ये अच्छे फॉर्म में आ जाए। तो देखिए हमने आटा सारा गूंथ लिया और यहाँ पे लोई बना ली। यहाँ पे और एक tips फॉलो करेंगे। जब भी हम लोई बनाएंगे, हाथ में ऐसे लेके लोई बिल्कुल नहीं बनाएंगे।
एक तो हमारे हाथ चिपचिपे होते, तो क्या करेंगे इस जगह पे हम थोड़ा सा तेल लेंगे, रिफाइंड तेल या घी, इसको लेके हाथ में लगाएंगे। फिर जाके हम ये लोई को हाथ से बॉल जैसे बनाएंगे। थोड़ा सा इसको और करेंगे। जो हाथों की जो गुड बैक्टीरिया होती है हमारे हाथों की और तेल, ये दोनों मिलके ना हमारी जो लोई है, आटा है, इसको और भी सॉफ्ट बनाती है। देखिए दिखा रही हूँ, सारे आटे को हम पहले लोई बना देंगे। तो हमारे हाथों की, दोनों हाथों की दबाव में आकर और हाथों की गुड बैक्टीरिया मिलके, तेल मिलके, ये अच्छे से और थोड़ी देर के लिए ये इधर उधर हो जाएगी, जैसे कि ये घूम जाएंगे। तो आटे में बहुत ही अच्छी फॉर्मिंग हो जाती है। तो इसको हम अभी रखेंगे। तो चलिए अभी हम इसको रोटी बनाते। यहाँ पे और एक दो tips है। तो पहले तो हम बेलन में रोटी बेलेंगे। ऐसे क्या करेंगे, जब भी हम रोटी बेलते बहुत ही दबा के रोटी नहीं बेलेंगे। दबा के रोटी बेलने से ये होता है कि एक जगह पतला एक जगह मोटा हो जाता है, तो रोटी हमारी फूलती नहीं है, ये गड़बड़ हो जाती है जब रोटी बनाते। हल्का सा हम इस चकले को करेंगे, जैसे कि हर तरह इक्वली रोटी की जो पतली है ये हो जाएगी। तो अभी हम पैन पे बिठाते हैं, तो पैन पे हम एक एक करके रोटी सेकेंगे। ऐसे कि बहुत सारे लोग ऐसे करते हैं कि रोटी को जब बनाते हैं 2-3 बार उलट पुलट उलट पुलट 3-4 बार कर लेते हैं। ऐसे तो नहीं करेंगे। पहले बार हमने उल्टा देखिए ये हो चुका है, पूरा नहीं आधा होगा, और इसके बाद थोड़े से पलटे, ये देखिए इसकी भी आधा हुआ। ऐसे थोड़े थोड़े करके हम इसको उलट पुलट करेंगे, जो कि बिल्कुल ये हार्ड नहीं बनेगी। तो अब इसको निकाल के हम गैस के ऊपर रखते हैं। देखिए बिल्कुल फूल रहा है ये रोटी, देखिए बॉल की जैसे, जैसे कि ये इसका दोनों पार्ट सेपरेट हो गया, अलग हो गया। अलग होने का मतलब है ये दोनों तरफ से पक चुका है। हमारी ये दो रोटी की जो दो भागे पक चुका है और ये फटके इसके अंदर से ये सारे हवा निकल रही है। जब रोटी फटके हवा निकलती है तभी आपको पता चल जाएगा कि हमारी रोटी बन चुकी है और ये सुबह तक बिल्कुल नरम रहेगी, तेल लगाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है उसके बाद। तो चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वाला tips. नेक्स्ट वाला tips है चीनी को लेकर है। अक्सर चीनी में हमारी क्या होती है, चींटियाँ लगती है। चींटियाँ भगाने की बहुत ही मुश्किल होती है हमें। चीनी जब चाय करने के टाइम पे निकालते हैं तो देखते हैं चींटियाँ लग गई तो बड़ी मुश्किल होती है। थोड़ा सा tips यहाँ पे, घर पे लौंग होती है, 4-6 लौंग और थोड़ी सी तेज पत्ता छोटे छोटे करके इस चीनी में मिला के रखिए, कभी निकाले नहीं, मिला के रखिए। देखिए इसकी स्ट्रॉन्ग खुशबू से ये लोग आते नहीं। कैसा लगा आज का वीडियो? I hope ये आपको पसंद।